हेलो दोस्तों, मैं हूं इरशाद फरहान और आप देख रहे हैं आपका अपना Youtube चैनल Desi Golden. दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको WhatsApp के तीन ऐसे ट्रिक बताने वाला हूं जिन्हें आप आज से पहले नहीं जानते होंगे और मैं आपसे प्रॉमिस करता हूं कि आपको इस वीडियो को देखने के बाद कुछ नया सीखने को जरूर मिलेगा। तो चलिए हम आज का इंटरेस्टिंग वीडियो शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले नंबर वाले ट्रिक पर हम आते हैं। मैं आपको बता दूं कि जिस नंबर से आपने WhatsApp बनाया है, मैं आपको इस वीडियो में उसी नंबर से आपको अप, आपके WhatsApp नंबर पर मैसेज कर कर दिखाने वाला हूं। ये काम करने के लिए सबसे पहले आपको ओपन करना होगा अपने कॉन्टैक्ट लिस्ट को, और यहाँ पर यदि आप लोगों ने अपना कॉन्टैक्ट ऐड नहीं किया है, वो कॉन्टैक्ट जो इस नंबर से आपने WhatsApp बनाया हुआ है वो यहाँ पर ऐड नहीं किया है, तो सबसे पहले उस कॉन्टैक्ट को यहाँ पर ऐड कर लीजिए, जैसे कि मैंने यहाँ पर ऑलरेडी किया हुआ है। और मैं इसे हाइड कर दूंगा क्योंकि ये मेरा पर्सनल नंबर है। और यदि आप लोगों ने यहाँ ऐड कर लिया है तो इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने शो होगा। और यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपके पास थ्री ऑप्शन आते हैं, वॉइस कॉल, वीडियो कॉल, यहाँ पर मैसेज। जैसे ही आप मैसेज पर थ्री ऑप्शन वाले पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर हम लिखते हैं हाई। हाई का जब मैसेज जैसे हम यहाँ से सेंड करते हैं तो ये इमीडिएटली रीड हो जाता है, यानी कि यहाँ पर ग्रीन टिक आ जाता है। और जैसे कि हम यहाँ पर लिखते हैं हेलो, हेलो जैसे हम लिखते हैं तो ये भी यहाँ पर तुरंत इमीडिएटली रीड हो जाएगा। इस नंबर से हमने अपने ही WhatsApp नंबर पर मैसेज किया, मैं आपको दिखा देता हूँ बैक जाकर कि इसी नंबर से मेरा WhatsApp बना हुआ है। जैसे मैं यहाँ सेटिंग पर जाता हूँ और यहाँ पर जैसे कि आप पीछे के यहाँ पर फोर डिजिट आप देख सकते हैं, इसी नंबर से मेरा WhatsApp बना हुआ है। ये ट्रिक आपको काम तब आने वाला है यदि आपके पास आपका कोई पर्सनल डेटा है और आप नहीं चाहते कि किसी को पता चले कि आपके पर्सनल डेटा के बारे में, आप अपने ही नंबर से अपने ही WhatsApp पर इस तरीका के अपने डेटा को सेंड कर सकते हैं। क्योंकि आजकल बहुत से ऐसे नंबर आप सेव करते हैं जो ऑलरेडी नंबर चालू नहीं होते, यदि फ्यूचर में वो नंबर चालू हो जाते हैं और उन पर आप मैसेज करते हैं तो आपका डेटा है जो वो लीक होने के चांस ज़्यादा रहते हैं। तो आज से आप इस ट्रिक को यूज कीजिए और कमेंट में बताइए आपको ये ट्रिक कैसा लगा। दोस्तों इसके बाद आते हैं हम ट्रिक नंबर टू पर। ट्रिक नंबर टू क्या है कि आज से पहले बहुत से ऐसे और स्मार्ट लोग होते हैं कि वो सोचते हैं कि WhatsApp मैसेंजर, Instagram की जो वीडियो कॉल या वॉइस कॉल होती है वो रिकॉर्ड नहीं होती है, लेकिन आप गलत सोच रहे हैं। आज के इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूं कि WhatsApp और मैसेंजर या Instagram या Facebook सभी की जो वीडियो या ऑडियो कॉल होती हैं वो रिकॉर्ड हो सकती हैं। जैसे मैं आपको यहाँ पर दिखाने वाला हूँ, मैं यहाँ पर करने वाला हूँ एक ऑडियो कॉल। जैसे मैं यहाँ पर ऑडियो कॉल करने वाला हूँ और आपके दिखाने वाला हूँ इस कॉल को रिकॉर्ड कर कर। और फिर इसके बाद मैं आपको बत-, जैसे कि मेरे पास ये यहाँ पर आ चुका है मैसेज, और जैसे मैं इसे यहाँ से मैंने इसको यानी कि एक्सेप्ट कर लिया है कॉल को, और अब हम देखते हैं कि ये कॉल रिकॉर्ड होता है या नहीं होता। तो चलिए हम कॉल को यहाँ से कट कर देते हैं। जैसे हम कॉल को यहाँ से कट कर देते हैं और हम जाते हैं बैक। बैक जाने के बाद मैं आपको दिखाने वाला हूँ अभी भी यहाँ पर कुछ एप्लीकेशन मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल किए हुए हैं, क्यूब ए सी आर। मैं आपको बता दूं कि क्यूब ए सी आर जो एप्लीकेशन है आपको Play Store पर भी मिल जाएगा और आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं इस एप्लीकेशन के बारे में मैं आपको बता देता हूं कि इससे Instagram, Facebook, मैसेंजर सभी जो मैं यहाँ पर जो मैसेंजर होते हैं उनके कॉल इस एप्लीकेशन से रिकॉर्ड किया जा सकते हैं। और दूसरा एप्लीकेशन मैं आपको बता दूं, all app call recording recorder. इससे आप सिर्फ मैसेज Instagram मैसेंजर के कॉल को रिकॉर्ड नहीं कर सकते, आप सिर्फ और सिर्फ WhatsApp के जो कॉल है उसको रिकॉर्ड कर सकते हैं। जैसे कि अभी हमने एक कॉल किया था, इसका मैं आपको अभी डेमो दिखाने वाला हूं कि ये रिकॉर्ड हुआ है या नहीं हुआ। जैसे कि हम यहाँ पर सॉरी दिखाने वाले हैं आपको, जैसे कि यहाँ पर है ये अभी मैंने कॉल किया था, बाईस सेकंड मैंने बात किया था और अभी आपको दिखाने वाला हूँ।
कर कर और फिर इसके बाद में आपको जैसे कि मेरे पास यहाँ पर यहाँ से मैंने इसको
दोस्तों आपने देख लिया कि WhatsApp के जो कॉल हैं वो भी रिकॉर्ड हो सकते हैं। तो आज से यदि आप अभी भी सोच रहे होंगे कि ये वो कॉल है जो रिकॉर्ड नहीं होते, तो आज से ये सोचना बंद कर दीजिए और आप सोच समझ कर किसी को कॉल कीजिए। और जैसे मैं इस पर भी दिखाने वाला हूँ कि ये कॉल रिकॉर्ड हुआ है या नहीं हुआ है। जैसे कि यहाँ पर असल ये है, यहाँ पर भी मैं आपको प्ले कर कर इसको दिखाने वाला हूँ।
यानी कि एक्सेप्ट कर लिया है कॉल को। और अब हम देखते हैं कि ये कॉल रिकॉर्ड होता है।
जैसे कि आपको अभी वॉइस आ रहा होगा, यहाँ पर भी ये कॉल रिकॉर्ड हुआ है। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा और हमें कमेंट में जरूर बताइए। ट्रिक नंबर टू था, लेकिन हमने आपको बताया था, मैं आपको बताने वाला हूँ ट्रिक थ्री इस वीडियो में। और जो तीसरे नंबर का ट्रिक है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में मैंने आपको इस वीडियो के पहले भी बोला था। तो हम चलते हैं ट्रिक नंबर थ्री की ओर। यदि आपके पास कोई आपका पर्सनल फ़ोटोज़ है और आप नहीं चाहते आपके WhatsApp में के जो ग्रुप्स हैं उसमें बहुत से मेंबर ऐड हैं और आप नहीं चाहते कि वो किसी के पास भी वो जाए, आपके जो, जो एक दो सेलेक्टेड लोग हैं आप चाहते हैं कि उन्हीं के पास वो फ़ोटोज़ जाए, तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको गूगल पर लिखना है, गूगल पर आपको लिखना है P D F, P D F to, P D F to go. जैसे आप लिखते हैं इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने आ जाता है। यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने शो हो जाता है। ये इस तरीके की साइट आपके सामने शो हो जाती है। यहाँ पर नीचे जैसे स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन यहाँ पर मिलता है, जैसे प्रो प्रोटेक्ट पीडीएफ। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो यहाँ से आप कोई भी फ़ोटोज़ को यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैं कोई भी फ़ोटो यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे कि मैंने यहाँ पर फ़ोटो सेलेक्ट कर लिया है आपके सामने। जैसे मैं एक लड़के का फ़ोटो यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। सॉरी, जैसे कि मैंने यहाँ पर एक लड़के का फ़ोटो था मेरे पास, जैसे मैंने यहाँ से कोई भी, चलो मैं यहाँ से एक फ़ोटो कोई भी ले लेता हूँ। जैसे ये वाला लड़के का फ़ोटो मैंने यहाँ से सेलेक्ट कर लिया।
जैसे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ तो इसके बाद में यहाँ ये अपलोड हो जाएगा कुछ समय के बाद। जैसे कि आपने देखा कि यहाँ पर ये अपलोड हो चुका है और जैसे ही हम यहाँ पर नीचे की ओर आते हैं स्टार्ट के नीचे, तो यहाँ पर हमें मिलता है ऐप, यानी कि जो यहाँ पर हम पासवर्ड लगाना चाहते हैं वो मिल जाता है। जैसे कि हम यहाँ पर पासवर्ड लगा लेते हैं, यहाँ पर हमने इंटर कर लिया और यहाँ पर दोबारा भी हमने इंटर कर लिया है। और इसके बाद हम करते हैं स्टार्ट पर क्लिक। जैसे ही हम स्टार्ट पर क्लिक करते हैं तो ये हमारे पास इस तरीके का इंटरफेस शो हो जाता है। कुछ समय के बाद यहाँ पर जो इस फ़ोटो को हम शेयर करने वाले हैं, जैसे कि हमने इस फ़ोटो को डाउनलोड कर लिया है। डाउनलोड जैसे ही हम इस फ़ोटो को कर लेते हैं, यहाँ पर अलाउ कर देना है हमको। और जैसे ही हम इस फ़ोटो को डाउनलोड करके शेयर करने वाले हैं, जैसे कि हम यहाँ पर सबसे पहले जो हमने पासवर्ड लगाया है वो यहाँ पर लगा लेते हैं और ओके पर हम जैसे ही क्लिक करते हैं और यहाँ से हम इस फ़ोटोज़ को जैसे कि किसी के पास भी शेयर करते हैं, जैसे कि हम WhatsApp पर जाते हैं और हमने किसी बंदे के पास भी इस फ़ोटो को सेंड कर दिया, जैसे हमने इसके पास सेंड कर दिया। और जैसे हम यहाँ पर इसको ओपन करते हैं, जैसे हमने अभी इस फ़ोन में अपने में ही ओपन किया, लेकिन हमारे पास जिस नंबर पर हमने इस फ़ोटो को भेजा है वो नंबर भी हमारे पास है। जैसे कि यहाँ पर ये फ़ोटो आ गया है, आपको दिखाई दे रहा होगा। यहाँ जैसे हम इसको ओपन करते हैं तो यहाँ पर एक ये पासवर्ड मांगेगा। यहाँ पर हमने एक पासवर्ड लगाया हुआ है इसमें और ये यहाँ पर ओपन हो जाता है। यहाँ पर दोस्तों आपको ये ट्रिक कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और हमारे इस Youtube चैनल Desi Golden को सब्सक्राइब करना ना भूलना। इसी तरह के वीडियोस आगे देखने के लिए मिलते हैं अगले एक ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप देखते रहिए और सीखते रहिए।